आधार कार्ड को पैन कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं जैसी आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आप देखेंगे यहाँ पर income tax की official website आपके सामने open हो जाएगी, इस website का link मैं आपको वीडियो के description में दे दूँगा, आप directly वहाँ से भी इस website पर पहुँच सकते हैं, हम इस website के link पर क्लिक करेंगे, जैसी आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर इसकी website का webpage open हो जाएगा, और यहाँ पर आपको home tab पर click करना है home page पर जैसे आप यहाँ पर click करेंगे तो आप देखेंगे तीसरे नमबर पर आपको एक option दिखाई देगा link आधार basically link आधार status की वीडियो मैंने बनाई हुई है इसमें आप यह पता कर सकते हैं कि आपका आधार आपके pen card के साथ link है या नहीं तो इसकी मैंने वीडियो बना रखी है आपको i button पर इसका link मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर के इसको check कर सकते हैं हम इस वीडियो में केवल सीखेंगे कि आप किस तरीके से अपने अधार card को pen card के साथ link कर सकते हैं तो आपको इस तीसरे number पर click करना है इस पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने तीन process हैं इन तीनों process को आपको complete करना होगा नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपना pen card number डालना होगा और यहाँ पर आपको अधार card number डालना होगा तो हम फटाफटी से डाल लेते हैं अधार card और pen card number डालने के बाद right side में आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा validate का इस पर आपको click करना है इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक notification आएगी जिसमें आपके सामने notification में लिखा होगा कि payment detail not found for this pen यानि कि आपने अभी तक कोई payment इसकी नहीं की है इसको link करने के लिए तो यहाँ पर आपको इसकी notification को read करके नीचे की तरफ आपको एक option दिखाए देगा continue to pay through e-pay tax इस पर आप जैसे click करेंगे तो आप देखेंगे आपका next process यहाँ पर start हो जाएगा और यहाँ पर आपको अपना pen card number फिर से fill करना होगा तो हम फिर से वापस pen card number fill कर लेते हैं pen card number को fill करने के बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको mobile number fill करना होगा तो आपको ध्यान रहे यहाँ पर आपको वही mobile number डालना है जो अधार card से आपके link है तो यहाँ पर आपको अपना mobile number type कर देना है और नीचे की तरफ आप देखेंगे आपके सामने continue का एक option आएगा इस पर आपको click करना है इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके पास 15 मिनट का time रहेगा fill किये गया number पर आपको OTP बेजा जाएगा उस OTP को आपको यहाँ पर fill करना है तो हम फटाफट OTP fill कर लेते हैं OTP fill करने के बाद यहाँ पर आपको continue option पर फिर से click करना है जैसे आप continue बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपका pen card number और आपका नाम यहाँ पर आपके सामने दिखाई देगा अगर आपका pen card number और आपका नाम बिल्कुल सही है तो आपको यहाँ पर continue पर फिर से click करना है continue पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर तीन option दिखाई देंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहला वाला option select करना है income tax वाला यहाँ पर proceed का एक option आपको दिखाई देगा इस पर आपको click करना है इस पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने assignment year आपसे मागेगा तो आपको यहाँ पर click करना है सबसे top पर आपको 2023 से 24 का assignment दिखाई देगा इस पर आपको click करना है यहाँ पर आपका financial year जो होगा वो 2022 से 23 और selected assignment year आपका 2023 से 24 आपको दिखाई देगा इसके बाद next option पर आप देखेंगे यहाँ पर type of payment है इस पर आपको click करना है तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर आपको second number पर एक option आपको दिखाई देगा अब आपको यहाँ पर सीवधे continue पर click करना है ध्यान रहे हैं अगर यहाँ पर आपका amount 0 आ रहा है तो इसको वापस से आप 1000 type कर लिजेगा और यहाँ पर आपको continue पर click करना है तो मैं आपको बताओं यहाँ पर सबसे अच्छा method जो है payment का वो होगा आपका payment gateway payment gateway से आप यहाँ पर phone पे paytm का use करके बहुत आसानी से इसका payment कर सकते हैं payment gateway में आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर दो bank आपको दिखाई दे रहे हैं तो मैं basically आपको recommend करूँगा कि यहाँ पर कोटेक bank को select करें क्योंकि इसकी service थोड़ी सी अच्छी है और इसकी service थोड़ी सी fast भी है तो यहाँ पर हम कोटेक bank को select करेंगे और यहाँ पर continue पर वापस से click करेंगे जैसे हम continue बटन पर click करेंगे तो नीचे की तरफ आप जाकर देखेंगे तो आपका फिर से total amount दिखाई देगा आपको 1000 रुपीज का जिसका आपको payment करना है नीचे की तरफ आपको pay now का एक option दिखाई देगा इस बटन पर आपको click कर देना है इस बटन पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ terms and conditions आएंगी इनको आपको read करना है read करने के बाद यहाँ पर आपको agreement को select करना है I agree पर click करने के बाद यहाँ पर submit to bank वाले option पर आपको click करना है जैसे यहाँ पर आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपका codec का जो build X था वो आपके सामने यहाँ पर open हो जाएगा ध्यान रहें यहाँ पर आपको वही mobile number डालना है जो आपके bank से link हो जिससे आप paytm या phone पे चलाते हैं आपको वो number और mail ID आपको यहाँ पर fill कर लेनी है तो मैं यहाँ पर फटाफट अपना mobile number और email ID फिल कर लेता हूँ mobile number और email ID डालने के बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा I have understood का और terms and conditions का तो इस वाले option को आपको tick करना है उपर वाले option को आपको tick नहीं करना और नीचे की तरफ आपको दिखाए देगा proceed का एक option इस पर आपको click करना है इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यापर काफी सारे method दिखाए देंगे payment के जिसमें से आप अपने credit या debit card से payment करना चाहें तो वहाँ से कर सकते हैं net banking के थूँ करना चाहें तो वहाँ से कर सकते हैं अगर आपको UPI से करना चाहते हैं payment तो वह कर सकते हैं और या फिर QR के थूँ करना चाहें तो QR code के थूँ भी आप इसकी payment कर सकते हैं तो यहाँ पर सबसे अच्छा method मुझे UPI लगता है तो मैं यहाँ पर UPI को select करूँगा UPI को select करने के बाद आपके सामने आप पर काफी सारे UPI आ जाएंगे जैसे Google पे, Beam UPI, Phone पे, Paytm, Amazon पे और Other VPA तो basically मुझे जो सबसे अच्छा method लगता है वो phone pay का लगता है तो मैं यहाँ पर phone pay को select करूँगा तो basically यहाँ पर आपको अपना UPI डालना है तो फटाफट मैं अपना UPI डाल देता हूँ UPI को fill करने के बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपके सामने का option हैगा make payment for 1000 का इस पर आपको click करना है इस button पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने 5 मिनट का time होगा 5 मिनट के अंदर आपको अपने phone पर जाना है अपना phone पर login कर लेना है या जो भी आपको message भेजा गया है phone pay की तरफ से उस पर आपको click करना है उस request पर जैसी आप click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का payment का एक option दिखाई देगा 10 number का और 1000 रुपीस का यहाँ पर आपको pay पर click करना है pay बटन पर जैसी आप click करेंगे तो नीचे की तरफ फिर से आपको pay का एक option दिखाई देगा इस पर आपको फिर से click करना है इस पर click करने के बाद आपको अपना यहाँ पर password डाल देना है password डालने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो payment था वो यहाँ पर successful हो चुका है यहाँ पर आप अपने receipt को download करना चाहें तो download वाले बटन पर click करके उसे download कर सकते हैं download पर click करने के बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको PDF यहाँ पर मिल जाएगा इस PDF पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाए देगा income tax department की तरफ से आपका जो payment था वो यहाँ पर कर दिया गया है amount की अगर हम बात करें तो 1000 की जो हमने payment की थी वो payment receipt आपके सामने यहाँ पर आ चुकी है मगर अगर आप यह सोचेंगे कि आपका pen card और अधार card लिंक हो चुका है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अभी आपका अधार card और आपका pen card लिंक नहीं हुआ है अभी सिर्फ इसकी payment आपने की है payment करने के बाद आपको फिर से उसी option पर फिर से जाना है और फिर से वही step दुबारा से repeat करना होगा और वहाँ पर आपका यह amount reflect होने लग जाएगा उसके बाद आपके pen card को अधार card के साथ लिंक कर सकते है तो इसके लिए मैंने एक और सेफरेट वीडियो बनाई हुई है आई बटन पर आपको उसका भी लिंक दिखाई दे जाएगा वहाँ पर क्लिक करके आगे का process कर सकते है तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरू कीजेगा धन्यवाद